कल जो पूरे Haryana की जनता के साथ जो सरकार ने जो तानाशाही रवैया अपनाया, हम इसकी घोर निंदा करते हैं और करते रहेंगे। साथियों, ये लड़ाई यहीं समाप्त नहीं होगी, ये लड़ाई लंबी रहेगी, चाहे हमारी मांगे मानी जाए, क्योंकि ये सरकार हमारी जल जमीन जंगल पे भी हमला करना शुरू कर दिया। अब आपको बताते हैं, क्योंकि 2013 के अंदर भूमि अधिग्रहण कानून बना था, सभी राजनीतिक पार्टियों की सहमति से बना था कि SEZ के नाम के ऊपर अगर सरकार SEZ क्या है, स्पेशल इकोनॉमिक जोन, जो इंडस्ट्री को जमीन देने के लिए सरकार कोशिश करती है, उसके लिए 70% किसानों की सहमति होगी और 70% जमीन के ऊपर कारखाना लगाना होगा। और यहाँ तक है कि जो उस जमीन से उजरता है उसको भी उस जमीन में कारखाने में रोजगार देना होगा, जैसी उसकी योग्यता वैसा रोजगार देना होगा। और यहाँ तक है जो हमारे लागी हैं लोहार दखान, उनको भी उस जमीन में जो कारखाने में रोजगार देना होगा। और यहाँ तक है कि गांव में जो कलेक्टरेट है, डीसी रेट है, उसका मुआवजा 4 गुना और शहर में दुगना। क्योंकि इस सरकार ने, क्योंकि ये जब 2015 के अंदर दोबारा इस भूमि अधिग्रहण कानून को रद्द करना चाहती थी, पूरे Haryana के किसान संसद भवन के ऊपर गए और सरकार को रद्द करने के लिए मजबूर कर दिया। इन खट्टर सरकार ने दोबारा उस कानून को विधानसभा में पास कर दिया है कि आपकी जमीन अगर ये SEZ के नाम के ऊपर ये लेना चाहते हैं, आपको शुक्रवार को बता दिया जाएगा। शनिवार की जो है पटवार खाने में छुट्टी होगी, तहसील में छुट्टी होगी, सोमवार को आपका अपील का राइट खत्म है। कलेक्ट्रेट का, डीसी रेट का 1.5 गुना रेट आपके हाथ में रख दिया जाएगा। अब ये जो है बड़ी बड़ी।
सब्सक्राइब करें भारत आज के सभी चैनल्स को।